हाय गाइस, मैं mehul jain। तो अगर आप GK पढ़ना पसंद करते हैं तो इस वीडियो को आराम से पूरा देखिए, नॉलेज मिलेगी, कुछ नया सीखने को मिलेगा। चलिए शुरू करते हैं।
क्वेश्चन नंबर पहला, भारत की सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? आपके पास चार ऑप्शन है, चंडीगढ़, मिजोरम, सिक्किम, गोवा। इसमें से एक सही है। पाँच सेकंड के अंदर इसका सही जवाब कौन है सेलेक्ट करके बताना है। तो आपका समय स्टार्ट होता है अब। टाइम अप गाइस, सही ऑप्शन है ऑप्शन सी, सिक्किम ही वो राज्य है जिसमें सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य कहा जाता है। तो समझ गए, याद हो गया। तो अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दो, भारतीय सिनेमा के जनक कौन थे? इसमें भी आपके पास चार ऑप्शन है, देविका रानी, दादा साहब फाल्के, लुमियर ब्रदर्स और अन्य। आपका समय स्टार्ट होता है अब। टाइम अप। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, दादा साहब फाल्के, जिसको भारतीय सिनेमा का जनक कहते हैं। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, सचिन तेंदुलकर को हाल ही में किस किताब से नवाजा गया है? इसमें भी आपको पाँच सेकंड का टाइम मिलेगा। अगर किसी को जवाब याद है तो कमेंट में लिख सकता है, ताकि और लोग पढ़ के कमेंट से क्वेश्चन का आंसर याद कर सके। अगर नहीं याद है तो पाँच सेकंड बाद हम जवाब बता देंगे। टाइम अप गाइस, सही जवाब है पद्म भूषण। इसी से सचिन तेंदुलकर को जल्द ही इसी किताब से नवाजा गया है। अगर नहीं याद है तो याद कर लेना। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, विश्व में सोने का महल कहाँ पर स्थित है? चार ऑप्शन है, चीन, इजराइल, रूस, कनाडा। आपके पास चार ऑप्शन है, इसमें से एक सही है। चार सेकंड के अंदर आपको इसका जवाब बताना है। तो आपका समय स्टार्ट होता है अब। टाइम अप गाइस, इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, इजराइल। इजराइल में ही सोने का महल स्थित है। अगर नहीं याद था तो याद कर लो। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच, भारत में एक रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? इसमें भी आपको पाँच सेकंड मिलेगा, ताकि आपको क्वेश्चन अगर याद हो तो कमेंट में लिख सको, और नहीं याद है तो पाँच सेकंड बाद हम जवाब बताएंगे ही। टाइम अप गाइस, इसका जवाब अगर नहीं याद है तो याद कर लो। वित्त मंत्रालय सचिव के हस्ताक्षर भारतीय नोटों पर होते हैं। अगर आपको नहीं याद था तो याद कर लो, और हो सकता है आपको दोस्तों को भी याद ना हो तो उनके पास ये वीडियो शेयर कर देना। चलो अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर छः, दुनिया में सबसे तेज़ दौड़ने वाला जानवर कौन सा है? इसके लिए भी आपको पाँच ही सेकंड मिलेगा। पाँच सेकंड के अंदर आपको कमेंट में आंसर लिखना होगा, क्योंकि लोग कमेंट ही पढ़ते हैं, तो कमेंट में लिख दोगे तो कोई पढ़ के इसका आंसर जरूर याद कर लेगा। आपका समय स्टार्ट होता है अब।
टाइम अप गाइस, इसका सही जवाब है चीता, जो सबसे तेज़ दौड़ने वाला जानवर कहा जाता है। आपको तो ज़रूर याद होगा अगर आप थोड़ा सा भी बेसिक इसके बारे में जानते होंगे तो। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सात, भारत के प्रधानमंत्री किस रेलवे स्टेशन पर चाय बेचते थे? चार ऑप्शन है जिसमें से एक सही है, आपको पाँच सेकंड के अंदर सेलेक्ट करना है। Your time start now. Time up guys, सही जवाब है ऑप्शन ए, वडनगर स्टेशन पे। याद कर लो अगर याद नहीं है तो। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ, किस देश में दो राष्ट्रपति होते हैं? इतने मज़ेदार GK के सवाल शायद आप पहली बार सुन रहे हो, तो अगर अच्छे लग रहे हो, याद करने में मज़ा आ रहा हो तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि अगली वीडियो भी मिल पाए। तो इसके लिए भी पाँच सेकंड मिलेगा। टाइम स्टार्ट होता है अब। टाइम अप दोस्तों, सन मारिनो देश में दो राष्ट्रपति होते हैं। अगर नहीं याद है तो याद कर लो, बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। अपने दोस्त से पूछ लोगे तो हैरान हो जाएगा, पता है। तो चलो इसको ख़त्म करते हैं, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं।
दुनिया की सबसे लंबी स्ट्रीट कौन है?
क्वेश्चन नंबर नौ, महाराणा प्रताप बुलबुल किसे कहते थे? तो हर बार की तरह इस बार भी आपको पाँच ही सेकंड मिलेगा। इसके अंदर आपको सवाल कमेंट में लिखना है, इसका जवाब भी लिखना है। अगर नहीं याद है तो पाँच सेकंड वेट करना है, उसके बाद हम जवाब बता देंगे। तो आपका समय स्टार्ट होता है अब। टाइम अप गाइस, अगर नहीं याद है तो मैं बता देता हूँ, वो अपने घोड़े को ही बुलबुल कह के बुलाते थे। याद कर लो, हो सकता है किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आ जाए। तो चलो इसको ख़त्म करते हैं, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दस, भारत में कौन सी नोट इशू सिस्टम को फॉलो किया जाता है? ये तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए जनरली। तो इसके लिए भी आपको पाँच सेकंड मिलेगा। आपका समय स्टार्ट होता है अब। टाइम अप। भारत में minimum reserve system note issue करने वाला सिस्टम है, इसी को फॉलो करा जाता है। अगर नहीं याद है तो याद कर लो, मिनिमम रिजर्व सिस्टम को फॉलो किया जाता है। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन, भारतीय संविधान में कितनी भाषाएं हैं? आपका समय स्टार्ट होता है अब। टाइम अप गाइस, भारतीय संविधान में टोटल बाईस भाषाएं हैं। कौन कौन से हैं अगर किसी को याद हो तो कमेंट में ज़रूर लिख देना। नहीं याद है, नहीं मिलेगा आंसर तो बता देना, अगली वीडियो में बता दूंगा। चलो अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह, भारत के चौदहवें प्रधानमंत्री कौन हैं? चलो अब गिनना स्टार्ट करो अगर याद नहीं है तो, और याद है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना।
टाइम अप। सही जवाब है नरेंद्र मोदी। यही है चौदहवें नंबर के प्रधानमंत्री। अगर नहीं याद है तो याद कर लेना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है फ्यूचर में। तो चलो अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह, इसरो का हेडक्वार्टर्स कहाँ पे स्थित है? इसके लिए भी आपको पाँच सेकंड मिलेगा, तो आपका पाँच सेकंड का टाइम स्टार्ट होता है अब। टाइम अप गाइस, अगर जवाब नहीं याद है तो याद कर लो, इसरो का हेडक्वार्टर बेंगलोर में स्थित है। हाँ, आगे से अगर कोई पूछे तो बता देना, इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ पे स्थित है? बेंगलोर में। तो चलो इसको छोड़ते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह, भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? अभी हमने छोटे राज्य के बारे में बात किया, अब सबसे बड़े राज्य के बारे में बात हो रही है। तो आपका समय स्टार्ट होता है अब। टाइम अप गाइस, सही जवाब है राजस्थान। याद कर लेना अगर याद नहीं है तो, बहुत लोगों को याद होगा पता है, लेकिन जिसको नहीं याद है वो याद कर लो। तो फाइनली अब हम स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो का सबसे लास्ट वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह। एक आदमी सौ रुपये लेकर दुकान पर सामान लेने गया, उसने पचहत्तर रुपये का सामान खरीदा, दुकानदार ने उसे पाँच रुपये दिए और वो घर चला गया। बताओ क्यों? जितने भी मैथ वाले हो दिमाग लगाना स्टार्ट करो, आपका समय स्टार्ट होता है अब। टाइम अप। अगर जवाब नहीं पता तो समझ लो, उसने दुकानदार को सिर्फ अस्सी रुपये ही दिए थे, इसलिए दुकानदार ने उसे पाँच रुपये वापस दिया। दुकान पर सौ रुपये ले गया था, लेकिन दिया कितना? अस्सी रुपये।
उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया है। अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर करना, उनसे भी पूछना, ये जो भी सवाल इसमें सबसे ज़्यादा आपको अच्छा लगा वो अपने दोस्तों में भी पूछिएगा। जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।